साईं की बात। बच्चे, तुम्हें हर मुश्किल का समाधान और जवाब मिल जाएगा मेरे बच्चे। मैं तुम्हें हर एक मुश्किल का जवाब, समाधान तुम्हें देने जा रहा हूँ। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, परेशान मत होना। देखो मेरी तरफ, देखो अपने बाबा की तरफ, देखो मैं तुमसे कह रहा हूँ ना कि बिल्कुल परेशान मत हो, ठंडे हो जाओ, शांत हो जाओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। तुम्हारी समस्या का समाधान मैं तुम्हें देने जा रहा हूँ, तुम्हारे जवाब मैं तुम्हें देने जा रहा हूँ। जो तुम उलझ रहे हो ना, तुम्हें मैं सुलझाऊंगा। तुम इतना उलझो मत मेरे बच्चे, जितना तुम उलझोगे ना तुम उलझ जाओगे मेरे बच्चे, इतना मत उलझो। तुम ना शांत रहो, मन से शांत रहो, सब कुछ मैं ठीक कर रहा हूँ और आगे भी कर दूँगा। और सुनो, तुम्हें ना मैंने एक और शक्ति से नवाजा है मेरे बच्चे। जानते हो वो शक्ति क्या है, वो ऊर्जा क्या है? सामने वाले का दिमाग पढ़ना, सामने वाले के मन में क्या चल रहा है ना, उसके चेहरे पर क्या शिकन है, या उसके चेहरे पर क्या खुशी है, या उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो क्या सोच रहा है ना, वो तुम पढ़ लेते हो मेरे बच्चे। कहीं हद तक तुम उसकी सोच को पकड़ लेते हो, कहीं हद तक, है ना। और कई बार ऐसा हुआ है कि तुम्हारे साथ हुआ है कि तुमने सामने वाले की सोच को, उसके व्यवहार को, उसकी चीज़ों को, उसके तौर तरीकों को तुमने पकड़ लिया है, है ना। उसके दिमाग तक तुम पहुंच चुके हो कि वो क्या सोच रहा है। तो वो यूं ही नहीं होता मेरे बच्चे, वो सब मेरी शक्तियां हैं जो मैं तुम्हें देता हूँ, जिसके कारण तुम सामने वाले को पहचान पाते हो, उसका चेहरा पढ़ पाते हो तुम। तुम्हारे अंदर ये शक्ति मैंने तुम्हें दी है, लेकिन इसका इस्तेमाल तुम कभी गलत मत करना, समझ रहे हो ना। अगर मैं तुम्हें कोई भी शक्ति देता हूँ ना, तो उसका गलत इस्तेमाल कभी मत किया करो, ठीक है मेरे बच्चे। और सुनो, तुम्हारे आगे दो चुनाव हैं, उस चुनावों में से तुम्हें एक चुनना है। अब तुम सोच रहे हो कि तुम दोनों चुन लो, तो दोनों नहीं चुन सकते मेरे बच्चे, तुम्हें एक ही चुनना होगा। अब सोच लो, समझ लो कि तुम्हें क्या चुनना है। दो में से तुम्हें एक ही चुनना है, क्योंकि दोनों तरफ तुम नहीं रह सकते मेरे बच्चे, दोनों तरफ नहीं रह सकते, तुम्हें एक ही चुनना होगा। अब तुम खुद सोच लो कि तुम्हारे लिए बेहतर क्या है और बेहतरीन क्या है। दोनों चीज़ें मैंने तुम्हारे सामने लाकर रख दी हैं, अभी तुम्हें चुनना है और मैं तुम्हें देने को तैयार हूँ। बस चुन लो और मुझे अपना फैसला बता दो मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, मैं मानता हूँ कि कुछ चीज़ें तुम्हें बहुत तकलीफ़ दे रही हैं, बहुत परेशान कर रही हैं, लेकिन एक बात कहूँ तुमसे, भावनाओं में बह करना कभी फैसला मत लेना मेरे बच्चे, कभी भी मत लेना, क्योंकि भावनाएं ऐसी है ना कि तुम कुछ दिनों की खुशी के लिए, कुछ पलों की खुशी के लिए ना अपना पूरा जीवन बर्बाद कर दोगे। तो भावनाओं में बहकर कभी फैसला मत लेना। मैं मानता हूँ कि कुछ लोगों से तुम्हारा जुड़ाव है, लेकिन वो भावनाओं में मत बहना, बिल्कुल मत बहना मेरे बच्चे, क्योंकि ज़िंदगी भावनाओं से नहीं चलती।
तुम्हारी ज़िंदगी चलती है तो कुछ चीज़ों से मेरे बच्चे, कुछ कार्यों से, अपने कर्मों से, अपने कर्म करो और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाओ। किसी को भी लेकर बैठो मत, किसी एक चीज़ को लेकर बैठे रहोगे ना तो कभी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाओगे, कभी नहीं बढ़ पाओगे। और सुनो, तुम्हारे मंदिर में जो मेरी मूर्ति है ना मेरे बच्चे, उसे तुम अच्छे से स्नान करवाओ और तुम मुझे अच्छे से वस्त्र लाकर पहनाओ मेरे बच्चे, सुंदर से वस्त्र लाकर मुझे पहनाओ। मेरा मन है कि आज मैं सुंदर सुंदर कपड़े पहनूं और मुझे स्नान करवाओ मेरे बच्चे, मेरा मन है। और सुनो, तुम्हारा रविवार बहुत ख़राब जाता है ना मेरे बच्चे। हर रविवार को तुम्हारे साथ कुछ ना कुछ दुर्घटनाएँ होती हैं, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, कुछ ना कुछ तुम्हारे साथ होता है। और तुमने हर बार ये बात ध्यान दी है कि हर बार तुम्हारे साथ रविवार को ही ये सब कुछ होता है। तुम्हें ऐसा लगता है कि रविवार तुम पर भारी है। तो सुनो मेरी बात, तुम ना आज सूर्य देवता को जल चढ़ाना, उन्हें तुम अर्घ देना, गुड़ और हल्दी डालकर तुम उन्हें अर्घ देना, उन्हें जल चढ़ाना और उनसे कहना कि हे सूर्य देव मेरी रक्षा करना। जैसे आप इस दुनिया में रोशनी कर रहे हो ना, मैं भी इस दुनिया में रोशनी करूँ, मैं भी तरक्की करूँ और आगे बढ़ूँ ज़िंदगी में। उनसे आशीर्वाद देना और फिर देखना कि तुम्हारा रविवार कैसे बुरा जाएगा। तुम शुरुआत उनसे करो, ठीक है? उन्हें हाथ जोड़कर नमस्कार करो और उनका नाम लेकर अपने दिन की शुरुआत करो, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है? और सुनो, कुंडलियों पर विश्वास कभी मत करना मेरे बच्चे। कुंडलियाँ तुम्हारा भाग्य नहीं बनाती हैं, भाग्य बनाते हैं तुम्हारे कर्म। अगर तुम्हारे नेक इरादे हैं, तुम्हारे कर्म अच्छे हैं ना, तो कोई कुंडली तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, कोई तुम्हारी भाग्य रेखाएँ तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अरे भाग्य लिखने वाला तो मैं हूँ मेरे बच्चे, और तुम्हारे कर्म हैं। कर्म अच्छे करो, मेरा नाम जाप करो, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। अरे तुम्हारा भाग्य चमकेगा मेरे बच्चे, बिल्कुल चमकेगा, मत हो परेशान। किसी ने अगर तुमसे कह दिया कि तुम्हारे कुंडली में ये नहीं वो नहीं, तो मत मानना, बिल्कुल भी मत मानना, ऐसा कुछ भी नहीं होता। और इस बात का जीता जागता सबूत मैंने तुम्हें साइंसा चरित्र जी में दिया है ना कि कुंडलियों पर विश्वास कभी मत करना, बिल्कुल भी मत करना। और ये क्या है मेरे बच्चे मांगलिक, ये सब क्या है मेरे बच्चे? मांगलिक वांगलिक कुछ नहीं होता मेरे बच्चे, मत भरोसा करो कुछ चीज़ों पर। मुझ पर भरोसा करते हो ना तो बस भरोसा रखो। जहाँ प्यार है ना वहाँ मांगलिक कुछ मायने नहीं रखता, कुछ भी नहीं होता मेरे बच्चे। मैं हूँ तुम्हारे साथ, अगर तुम मुझ पर भरोसा रखते हो ना तो अपने बाबा पर भरोसा रखना। और तुम जोड़े के साथ मेरे मंदिर आना, शिरडी आना, कुछ भी नहीं होगा, तुम्हें बहुत सारा आशीर्वाद देकर भेजूंगा, कुछ भी नहीं होगा, कोई अनहोनी नहीं होगी, बिल्कुल चिंता मत करना, मैं हूँ तुम्हारे साथ और मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ मेरे बच्चे, बिल्कुल हूँ।
और सुनो, कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हें हर बार कुछ ना कुछ चीज़ों में घसीटने की कोशिश करते हैं। तुम्हारी गलती ना होते हुए भी ना वो यही जताने की कोशिश करते हैं कि गलती तुम्हारी है। लेकिन सुनो, उन गलतियों को, उन चीज़ों को कभी तुम अपने ऊपर मत लेना। मैं उन लोगों से तुम्हें इतना दूर कर दूँगा ना कि वो अगली बार से ना ये सब कुछ नहीं कर पाएँगे। अगर उनकी गलतियाँ हैं तो उन्हें माननी होगी। वो अक्सर यही करते हैं कि गलतियाँ खुद करते हैं और घसीटते तुम्हें हैं, तुम पर थोपते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, उन्हें उनकी गलतियों को मानना होगा और दंड भी भोगना होगा। अगर वो गलती करेंगे तो मानेंगे भी। और सुनो मेरे बच्चे, किसी का नुकसान करवाकर अपना फ़ायदा करवाना ये कोई समझदारी नहीं है और ना ही साईं के बच्चों की निशानी है। अरे मेरे बच्चे तो वो हैं जो अपना नुकसान करवाकर दूसरे का फ़ायदा कर दे, लेकिन दूसरे का नुकसान करवा करना वो अपना फ़ायदा कभी नहीं करते, क्योंकि उनकी नीयत में खोट नहीं होता। और अगर संसार में रहकर, कलयुग में रहकर उनके मन में कहीं से कोई बात आ भी जाए ना, तो एकदम से उनके मन में ये भी आ जाता है कि वो साईं के बच्चे हैं, वो ये नहीं कर सकते। उनके मन में मैं इस तरीके से विचार डालता हूँ ना कि वो भाग रहे होते हैं, वो वहीं के वहीं रुक जाते हैं। उनके मन का लालच मैं वहीं के वहीं समाप्त भी कर देता हूँ। और मन में लालच आना मेरे बच्चे कोई पाप नहीं, तुम इंसान हो और हर इंसान के अंदर लालच आ सकता है। कोई बात नहीं, तुम मुझसे कहो ना कि बाबा मेरे मन में लालच उत्पन्न हो रहा है, मैं ठीक करूँगा ना, भरोसा रखो मुझ पर। और सुनो, अगर तुम कहीं भी जाते हो, किसी लंबे सफ़र पर जा रहे हो ना, तो खाना साथ लेकर जाया करो मेरे बच्चे। इस उम्मीद के साथ मत जाया करो कि वहाँ जाकर तुम्हें खाना मिलेगा या रास्ते में मिलेगा। नहीं मेरे बच्चे, बिल्कुल भी नहीं। किसी के भरोसे मत जाया करो। खाना खाकर जाओ और खाना लेकर भी जाया करो मेरे बच्चे, ऐसे मत किया करो। तुम जानते हो ना कि खाली पेट रहने से तुम्हारी तबीयत खराब होती है और बाहर का तुम कुछ भी उल्टा सीधा खाते हो तो उससे ज़्यादा तबीयत खराब होती है, है ना? तो घर का खाना बनाकर लेकर जाया करो। और सुनो, कुछ मेरे बच्चे ऐसे हैं जब साइंस और चरित्र जी पढ़ते हैं ना तो उन्हें बहुत नींद आती है। तो इसका कारण पता है क्या है? क्योंकि तुम्हारा मन जो है ना वो पढ़ना नहीं चाहता, भक्ति की तरफ आना नहीं चाह रहा। तुम्हें नकारात्मक ऊर्जाएं अपनी तरफ घेरती हैं, तुम्हें खींचती हैं कि तुम ना ही पाठ पूजा करो। तुम्हें वो खींचती हैं अपनी तरफ कि तुम भक्ति ना करो, तुम पूजा पाठ ना करो। लेकिन मैं फिर भी तुमसे कहूँगा कि तुम ढीठ की तरह डटे रहो। आज नहीं तो कल अभ्यास करते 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 ना तुम देखना कि वो नकारात्मक ऊर्जाएं तुमसे कितना दूर भाग जाएँगी। और एक दिन ऐसा आएगा कि तुम्हारा मन लगने लग जाएगा। और मैं ये भी जानता हूँ मेरे बच्चे कि जब जब तुम साईं सचरित्र जी पढ़ते हो ना, तुम्हारे मन में ईश्वर को लेकर अपशब्द भी आते हैं, कुछ गलत शब्द भी तुम इस्तेमाल कर जाते हो मन ही मन, और फिर तुम्हें लगता है कि अरे ये क्या हो गया। तो ये सब कुछ तुम नहीं कर रहे, इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं मेरे बच्चे। ये दोष है नकारात्मक ऊर्जाओं का, वो सब कर रही हैं, तुमसे करवाती हैं, लेकिन तुम नहीं करते, मैं जानता हूँ।
इस बात का मन में डर मत रखो कि बाबा गुस्सा करेंगे, मैं गुस्सा नहीं करता, मुझे सब मालूम है, तुम नहीं कर रहे हो, वो चीज़ें करवाती हैं तुमसे, कोई बात नहीं, तुम अभ्यास करो मेरा मेरा नाम जाप करो, सब ठीक हो जाएगा, ठीक है? खुश रहो। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।